Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं आपके पार्टनर की current feelings आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर आज किस तरह की रहने वाली हैं। आपके पार्टनर आज आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, आपके पार्टनर का माइंडसेट आज आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। आपके पार्टनर की current feelings आपको लेकर आज क्या रहने वाली है। तो पहला कार्ड है पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। The next is page of swords का कार्ड है। The next card is four of cups का कार्ड है। The next card is knight of cups का कार्ड है। The next card over here is ace of wands का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड है। सो, आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज रीडिंग है, आप सबके साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट ज़रूर होगी। सो, यहाँ पर मैं किसी भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूँगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। देखिए, आज मॉर्निंग में आपके जो पार्टनर हैं वो थोड़ा सा डिप्रेस्ड होंगे इस रिलेशनशिप को लेकर। उन्हें ऐसा लग रहा होगा कि अब इस रिलेशनशिप में कुछ भी सही नहीं हो सकता है, इस रिलेशनशिप में कोई भी फर्दर एडवांसमेंट नहीं होगी, ये रिलेशनशिप यहीं अटका रह जाएगा क्योंकि आपके पार्टनर आपसे ही एक्सपेक्टेशंस लगाए बैठे हैं। उन्हें अपने अराउंड कोई ऐसा रास्ता नज़र नहीं आ रहा है जिससे कि वो आप तक पहुंच पाए। ठीक है, आपके पार्टनर ये भी चीज़ सोचेंगे कि कब तक वो इसी तरीके से बैठे रहेंगे। आपके जो पार्टनर हैं उन्हें फिर ये डर भी सताएगा कि चलो ठीक है, वो एक पल के लिए ही एक्सपेक्टेशंस छोड़ देते हैं और आपसे डायरेक्टली कम्युनिकेट करते हैं, तो क्या पता आप उनकी बातों को ना समझें, क्या पता आप उनके ऊपर ही एलिगेशंस लगाएं और उनके पास अभी फ़िलहाल में आपकी बातों का जवाब नहीं है, और कहीं ये कम्युनिकेशन गैप कम करते करते वो इस कम्युनिकेशन गैप को और ना बढ़ा ले, इस तरह से आपके पार्टनर सोचने वाले हैं। लेकिन फिर आपके पार्टनर का जो ये डर है वो हार जाएगा। आपके पार्टनर शाम तक और ज़्यादा डिटर्मिन्ड हो जाएंगे इस रिलेशनशिप के लिए, और आज शाम तक आपको आपके पार्टनर की कॉल या मैसेज आ सकता है। उसका रीज़न मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि आपके पार्टनर के इमोशंस इतने ज़्यादा सरफेस होंगे कि वो अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। आपके पार्टनर को ऐसा लगेगा कि अगर आप उन्हें गलत समझना चाहते हैं तो आप समझते रहिए, लेकिन वो तो आपके साथ कुछ भी बुरा नहीं करना चाह रहे हैं। एक बार उन्हें अपने इमोशंस आपके सामने रखने तो चाहिए। आप एक्सेप्ट करेंगे या रिजेक्ट करेंगे वो बात की बात है, लेकिन अब वो आपको गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड बनने के लिए नहीं कहना चाहेंगे।
वो आपसे ये प्रॉमिसेस करने की कोशिश आज करेंगे कि वो आपके साथ मैरिज करना चाहते हैं, वो लॉयल्टी के साथ इस रिलेशनशिप को निभाना चाहते हैं। उन्होंने बहुत सारी गलतियां की हैं, अब वो वैसी गलतियां रिपीट नहीं करेंगे और आपके पार्टनर हंड्रेड परसेंट अपना देकर इस रिश्ते को निभाएंगे। आपके पार्टनर आज स्ट्रेंथ की एनर्जीज में ऑपरेट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर के डर को आज आपके पार्टनर खुद ब खुद हराने वाले हैं। आप हमेशा ये चीज़ कहते हैं ना कि मैम हमारे पार्टनर क्यों कहीं ना कहीं पीछे छूट जाते हैं, आज ऐसी एनर्जीज नज़र नहीं आ रही हैं। आज आपके पार्टनर कहीं पीछे नहीं छूटने वाले हैं, बल्कि वो बहुत ही डिटर्मिन्ड होकर इस रिलेशनशिप को निभाने की कोशिश करेंगे। आज वो इस रिश्ते को वोकलाइज करने की कोशिश करेंगे और वो भी आपके सामने। आज सिर्फ दिमाग में ही खिचड़ी नहीं पकने वाली है। हो सकता है कि आपके पार्टनर आपको दोपहर तक कॉल कर लें, शाम तक कॉल कर लें या रात तक कॉल कर लें। तो अपना फ़ोन अपने पास रखिए, चार्ज करके रखिए, साइलेंट पर मत रखिएगा। और अगर कोई भी बात होती है तो आपको ना अपने पार्टनर से सवाल नहीं करने हैं, उन्हें बोलने का मौका देना है ताकि आप समझ सकें कि एक्चुअली उनकी सिचुएशन क्या है। ओके, सो आज की एनर्जीज तो बहुत खूबसूरत हैं। इन एनर्जीज को आपको क्लेम करना नहीं भूलना है। इन एनर्जीज को क्लेम करने के लिए आप कमेंट सेक्शन में नाइन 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 हार्ट ज़रूर टाइप कीजिएगा, आप तभी इन एनर्जीज को क्लेम कर पाएंगे। आइए अब हम जानते हैं कि ईश्वर आपको इस रिश्ते के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। डिवाइन की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस है इस रिलेशनशिप को लेकर, आइए जानते हैं। डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। डिवाइन आपको ये कहना चाहते हैं कि आपको अपने पार्टनर के लिए उतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके पार्टनर अपने इन फियर्स के नीचे आज नहीं दबने वाले हैं। वो आपसे प्यार करते हैं, इस चीज़ को वो आपके सामने रखने की आज पूरी कोशिश करेंगे और आपको भी अपने पार्टनर को प्राथमिकता देनी चाहिए। आप अगर इस पॉइंट पर सिर्फ खुद को प्राथमिकता देंगे तो कहीं ना कहीं आप अपने पार्टनर से दूर हो जाएंगे, क्योंकि आपके पार्टनर बहुत हिम्मत करके आप तक आ रहे हैं। तो आज अपने पार्टनर को सुनने की कोशिश कीजिएगा, सुनाने की कोशिश मत कीजिएगा। ये डिवाइन की गाइडेंस है आपके लिए। बाकी अगर आप अपने रिश्ते के बारे में और गहराई से जानना चाहते हैं तो इस रिलेशनशिप के रिगार्ड में रोज़ रात को साढ़े नौ बजे मैं एक डिटेल लव रीडिंग आपके रिलेशनशिप के रिगार्ड में इसी चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप उस रीडिंग को ज़रूर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी कि आपके रिश्ते में क्या हो रहा है, क्यों इतनी ब्लॉकेजेस का सामना आपको करना पड़ रहा है और आप उन चीज़ों के लिए क्या कर सकते हैं। ठीक है, बाकी आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से आज की एनर्जीज को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.